दोस्तों, क्या आपको पता है कि अगर आपके स्टॉक में 10%, 20%, 30%, 50%, 90% तक के अगर लॉसेस होते हैं तो क्या उस लॉस को रिकवर करने में भी उतने ही परसेंट गेन की रिक्वायरमेंट होती है या उतने ही परसेंट आपको अगर गेन मिलता है? अगर आपका स्टॉक 90% लॉस में है तो क्या 90% ही उसको रिकवर करने में चाहिए? तो अगर आप एक बिगिनर हैं और आपको नहीं पता है तो ये शॉर्ट सा वीडियो आप पूरा देखिएगा, यहाँ पर आपको सारी डिटेल्स पता लग जाएगी। तो बिना देरी के चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और सबसे पहले हम जानते हैं कि अगर आपने कोई एक स्टॉक बाय किया है पांच सौ रुपए का और अगर उसमें पांच परसेंट डाउनफॉल आता है तो यानी कि आपकी करंट स्टॉक की प्राइस हो जाती है चार सौ पिचहत्तर रुपए, तो आपको जो गेन है वो करना होगा 5.3% का। यानी कि अगर आप जब 5.3% रिटर्न लेके आएंगे 475 पे तो आपको जो आपकी बाइंग प्राइस है वो आ पाएगी यानी कि पांच सौ रुपए। इसी तरह से अगर आप दस परसेंट का लॉस आपको होता है तो आपकी स्टॉक प्राइस हो जाएगी साढ़े चार सौ, तो इस लॉस को रिकवर करने में जो पचास रुपए का लॉस हुआ इस लॉस को रिकवर करने में आपको चाहिए 11.1%। तो जब आप 11.1% 450 पे करेंगे तब आपको जो गेन है वो आपका बाय प्राइस के इक्विवेलेंट पहुंचेगा। तो यहां पर अब बात करें अगर 20% की, तो 20% में आपको 25% करना होगा, यानी 20% अगर आपका स्टॉक गिरता है तो आपकी स्टॉक की जो प्राइस हो जाएगी वो हो जाएगी चार सौ रुपए, और चार सौ रुपए में जब 25% आप गेन करेंगे तो ही आप अपना 20% का लॉस जो है वो रिकवर कर पाएंगे। अदरवाइज आपका लॉस अगर 20% करेंगे तो 20% में इसकी वैल्यू सिर्फ चार सौ अस्सी रुपए होगी। तो यहां पर बात करें 25% की, तो यहां पर आपको चाहिए होता है 33.3%, तब आपका लॉस जो है वो रिकवर होगा, यानी कि लॉस रिकवर नहीं होगा बल्कि आपकी बाय प्राइस आएगी। इसके बाद तो आपके जो चार्जेस रखते हैं ब्रोकरेज चार्जेस वो तो अलग से ही होते हैं। बात करें अगर 30% की, तो यहां पर चाहिए आपको 42.9%। सेम वे में 40% अगर आपका स्टॉक गिरता है तो आपकी स्टॉक की प्राइस हो जाएगी तीन सौ रुपए, और यहां पर आपको 66.7% का जो रिटर्न है वो जब आपको मिलेगा तब आपका लॉस जो है वो रिकवर होगा। इसी तरह अगर 50% की बात करें तो स्टॉक की प्राइस हो जाएगी ढाई सौ रुपए। यहां क्योंकि हमने कंसिडरेशन में रखा है कि पांच सौ रुपए में हमने बाय किया था, तो यहां पर अगर आपका स्टॉक जो है हंड्रेड परसेंट अप होगा तभी आपका लॉस जो है रिकवर होगा। और अब बहुत सरप्राइजिंग फैक्ट आने वाला है कि अगर आपका स्टॉक गिरते गिरते 90% पहुंच जाता है तो आपको 900% रिटर्न चाहिए आपके लॉस को रिकवर करने में। आप याद रखिएगा कि इस तरह से आपका जो लॉस है, जो जिन लोगों को पता नहीं होता है वो लोग यही सोचते हैं कि नहीं ये तो इतनी सी बात है, लेकिन ये बात इतनी सी नहीं है, बहुत बड़ी बात है। और अगर गलती से 99% का लॉस आप किसी स्टॉक में कर बैठे हैं तो उसको रिकवर करने में आपको 9900% का रिटर्न चाहिए। तो आप सोचिए निन्यानवे सौ परसेंट का रिटर्न चाहिए आपको अपने लॉस को रिकवर करने में। तो इसलिए जब भी आपका स्टॉक गिर रहा है तो आपको ये समझना है कि वो स्टॉक क्यों गिर रहा है, और अपनी पोजीशन को अगर आपको लगता है कंपनी के फंडामेंटल्स में कोई गड़बड़ी आई है, कंपनी का मैनेजमेंट में कोई प्रॉब्लम आ गई है, या कंपनी अब ग्रोथ नहीं कर रही है और आप लेके बैठे हैं कि नहीं गिरता रहेगा गिरता रहेगा चल जाएगा, तो अगर आपका स्टॉक 50% भी गिर गया तो याद रखिएगा आपको 100% रिटर्न चाहिए होगा उस पे आपको आपके लॉस को रिकवर करने के लिए। तो इन चीजों का खास तौर पे ध्यान रखिएगा। तो ये तो मैंने एक बैंड अपने हिसाब से बनाया था, अगर आपको अपने हिसाब से चेक करना है कि कितना है तो ये सिंपल मैथमेटिकल कैलकुलेशन है, लेकिन आपको वो भी नहीं करनी है। तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दे दिया है, उस वेबसाइट पे जाके वहां एक एक्सेल मिलेगी, वो एक्सेल आप डाउनलोड करके उस पर कैलकुलेट कर सकते हैं। और उस वेबसाइट पे आपको ये भी मिल जाएगा पांच पांच परसेंट के डिफरेंस पे कि अगर आपका स्टॉक पांच पांच परसेंट गिरता है तो आपको कितने परसेंट चाहिए उसको रिकवर करने के लिए। तो अगर आपको ये शॉर्ट सी इंफॉर्मेशन अच्छी लगी हो और आपको फ्यूचर में भी इस तरह की हमारे चैनल पे शॉर्ट इंफॉर्मेशन भी चाहिए जो कि आपकी नॉलेज को बढ़ा सके, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिए। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।